पावर्न एक्ष्प्रेस एक्षन मूवी है और आपको दूसरा मूवी जो है लव स्टोरी है इसकी शूटिंग बंबी में होगा और नेपाल में होगा मैंने दुनों एक साथ किया है एक एक्षन है एक लव स्टोरी है कितार की बाड़े में तो मैं ज़्यादा नहीं बता सकता लेकिन ये तो बता सकता हूँ कि ये जो पावन एक्ष्प्रेस मूवी जो है पाकिस्तान और हिंदुस्तान का इसमें रिमेक दिया गया है कि यह दोनों फिल्म काफी अच्छी बनें और काफी सफलता मिलें। जुपाल जी के लिए मेरा मतलब आशिरवाद है और दिल से दुआ है तहे दिल से दुआ है कि जो पिक्चर बनाने आए हैं उस पिक्चर को मुकंबल करे और रिलीस करे और अल्ला करे कि सुपर हीट हो एक्षन है प्रस लव स्टोरी है जो आज कल चाहिए एस पर रिक्वाइमेंट के इसाब से पिक्चर बना रहे हैं तो हेट हो मैं रंजना दिसाई इनके साथ पाठक सर के साथ माने तीन-चार मोवी किया है और तीन-चार मोवी किया है और मेरी एक्सपरियेंस अच्छी रही है तो I think आगे भी जो दो फिल्मे हो रही है मैं दोनों में हूँ या एक में I don't know बट जो भी करूंगी अच्छा करूंगी मैं मोनिका रहा है और मैं बता दू कि मैं इस भोषपूरी इंडिस्ट्री में न्यू हूँ तो मैं बहुत जादा कुछ नहीं बता पाऊंगी अजहां तक बात रही इस फिल्म की तो मैं गुपाल जी को डेर सारी सुबकामने देना चाहती हूँ ताकि ये पिक्चर सुपर हीट हो मैं इस पावन एक्सप्रेस के सावारी करू ना करूँ लेकिन भोषपर इंडिस्ट्री का हिस्सा हूँ और अज दो फिल्मों का मूरत हुए जिसमें मेरे सप्नों के राज कुमार तो पका है कि मैं कर रहे हूँ डैक्टर साब सामने हैं तो बोली रहे हूँ और दोन कि अधर चाहते हैं तो फिल्म पे चलेगा और यहां करवा दीजे माभी लेकर चला जाओं लेगा चले जाए ना पता है नहीं आपने दिल की बाते मेडिया के सामने आज बोल रहा हूं कि सीमा जी से मैं शाधी करना चाहता हूं लेकिन कितने लोग लाइन में हैं ऐसे वीडियो जिना दे देना बाभी जी को गर पर दिखा दूए अच्छा इस तरह के लड़के शाधी करना चाहेंगे आप उसका प्रिफ बरेंगे जैसा हो बोले बढ़ जा तो बढ़ जा उड़ अब लोगों ने किमती वक्त दिया है आज आप बहुत किमती है अम लोगों को एसे प्यार दूलाग देते रही है हमारे बोश्पूरिया ओडियंस को बहुत धनवाद हम लोग खा और जाती जाते बस इतना ही बोलना चाहूंगी कि अपना प्यार और आश्रत बनाए रखे और हमारा ये चैनल गोश्पूरिया मुंबई संगम यूटूपर आप लाइक कीजे और हाँ सस्क्राइब करना ना भूले और देखते रही है गोश्पूरिया मुंबई संगम लब यू अल